हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-04 भारत में राजनीतिक संरचनाओं के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में आज हम यूनिट 5 और यूनिट 6 के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर में हम बात करेंगे कि इन यूनिट्स के अंदर में किस तरह के टॉपिक्स आते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाने का क्या पैटर्न होता है, उन क्वेश्चंस का आंसर हम कैसे लिख सकते हैं, इसके बारे में शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यूनिट 5 के बारे में बात करूं तो यूनिट 5 का नाम है प्रशासनिक एवं संस्थागत संरचनाएं। यूनिट 6 का भी सेम ही नाम है, बट चैप्टर्स उसके अंदर में अलग अलग हैं। अब देखो, यहाँ पे हम बात करते हैं कि भाई ब्रिटिश शासनकाल चल रहा है, औपनिवेशिक भारत क्या है, ब्रिटेन का गुलाम है, और उस टाइम पीरियड पे वहाँ की प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, ठीक है, संस्थागत संरचनाएं किस प्रकार की थी, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यूनिट 5 का जो हमारा पहला चैप्टर है, चैप्टर नंबर 16, जिसके अंदर हम बात करें प्रायद्वीपीय भारत में प्रशासनिक एवं संस्थागत संरचनाएं। अब देखो, प्रायद्वीपीय भारत क्या होता है, तो दक्षिण भारत का जो हिस्सा है उसको हम प्रायद्वीपीय भारत कहते हैं। भारत का या फिर किसी भी जमीन का वो अंग जो तीन तरफ से समुद्र से घिरा है उसे हम प्रायद्वीपीय कहते हैं, ठीक है। तो दक्षिण भारत का जो हिस्सा है ना, ठीक है, जहाँ पर तमिलनाडु, कर्नाटका, केरल, ये सारे जो आते हैं ये प्रायद्वीपीय भारत के अंग के तौर पे जाने जाते हैं। तो प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, इसके बारे में बात कर रहे हैं। अब जब भी हम प्रायद्वीपीय भारत की बात करते हैं और ये टाइम पीरियड कब का चल रहा है, तो प्रशासनिक मतलब मान लो मिडाइवल टाइम पीरियड के बाद की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, ऑलमोस्ट। तो मिडाइवल टाइम पीरियड के अंदर में यहाँ पे कौन कौन से वंश थे उनके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है, जिसमें सबसे पहले आता है संगम वंश, ठीक है, कि संगम वंश में किस प्रकार की वहाँ पे राजनीतिक पद्धति रही उसको आप डिफाइन कीजिए। संगम वंश का साहित्य, संगम साहित्य के आधार पर ही स्रोत मानकर उस संगम वंश को हम डिफाइन करते हैं कि संगम वंश की राजनीतिक पद्धति क्या क्या रही, किस प्रकार से रही, ठीक है। मेन स्रोत के तौर पर हम संगम साहित्य को मानते हैं। उसके बाद में यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है पल्लव पांड्यन चोल वंश के आधार पर, ठीक है, कि पल्लव वंश किस प्रकार के थे, पांड्यन वंश किस प्रकार के थे, ठीक है, और उसके साथ में चोल वंश किस प्रकार के थे, इनकी प्रशासनिक गतिविधियां किस प्रकार की रही, ठीक है, राजनीतिक पद्धति किस प्रकार की रही, इसको लेकर यहाँ पर क्वेश्चन बन जाता है पल्लव पांड्यन चोल वंश के आधार पर, ठीक है। एक क्वेश्चन और बनता है कि दक्खन में प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार का था, दक्खन की प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पीछे आया भी आपके एग्जाम के अंदर में, ठीक है। दक्खन की प्रशासनिक व्यवस्था। अब दक्खन की प्रशासनिक व्यवस्था की बात करो तो यहाँ पे तीन तरह के, ठीक है, तीन तरह के यहाँ पे वंशों के बारे में हमें पता चलता है, जिसमें सबसे पहला आता है सातवाहन वंश, ठीक है, सातवाहन। तो सातवाहन की राजनीतिक पद्धति किस प्रकार से रही, अगर क्वेश्चन ये बने कि दक्खन की प्रशासनिक व्यवस्था को बताइए तो आपको तीनों को बताना पड़ेगा, और अगर अलग अलग पूछे तो अलग अलग में तो आपको बताना ही अलग अलग, ठीक है। तो दक्खन की अगर प्रशासनिक व्यवस्था पूछता है तो यहाँ पे आता है सातवाहन, बादामी के चालुक्य, ठीक है, और उसके साथ में आता है राष्ट्रकूट, ठीक है, राष्ट्रकूट। तो इस तरह से तीनों को आप यहाँ पर डिफाइन करके लिखोगे कि सातवाहन वंश का किस तरह से राजनीतिक पद्धति रही, प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की रही, बादामी के चालुक्यों की किस प्रकार से रही और राष्ट्रकूटों की किस प्रकार से रही, यहाँ पे ये डिफाइन करके लिखोगे और ये वाला चैप्टर यहाँ पे खत्म हो जाएगा। ठीक है, अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर 17 हमारा इस यूनिट का सेकंड चैप्टर, उत्तर भारत में प्रशासनिक एवं संस्थागत संरचनाएं। अब देखो ऊपर में हमने बात किया प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में, प्रायद्वीपीय भारत कौन सा, जो दक्षिण भारत का हिस्सा जो तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ है। अब हम ऊपर वाले हिस्से की बात कर रहे हैं उत्तर भारत का, जिसके अंदर में नॉर्मली हरियाणा, यूपी, मध्य प्रदेश, ठीक है, ये गुजरात, राजस्थान, ये सारा मतलब जो हिस्सा है ये कवर कर जाता है। अब देखो इस भारत की हम जब बात करते हैं तो नॉर्मली यहाँ पर पूछ रहा है कि उत्तर भारत में प्रशासनिक संस्थागत संरचनाएं क्या हैं। तो यहाँ पे जो मेन क्वेश्चन बनता है मौर्य काल से लेकर क्वेश्चन बनता है कि मौर्य काल की आप प्रशासनिक व्यवस्था को बताइए, ठीक है, मौर्य काल की प्रशासनिक व्यवस्था को बताइए, या फिर आ जाता है कि गुप्त काल, ठीक है, गुप्त काल की प्रशासनिक व्यवस्था को बताइए। इस तरह से गुप्त काल को लेकर यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है कि गुप्त काल की प्रशासनिक व्यवस्था, मतलब दोनों के अंदर में किस प्रकार से प्रशासनिक व्यवस्था थी उसके आधार पर क्वेश्चन बनता है। मौर्य की अगर मैं थोड़ा सा आपको डिटेल दूं तो मौर्य का जो स्रोत है उसके बारे में जानकारी का, तो मतलब चाणक्य द्वारा लिखी गई पुस्तक अर्थशास्त्र, या फिर मेगस्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक इंडिका, या फिर कई सारे यात्रा वृत्तांत, या फिर बौद्ध और जैन धर्म के जो धार्मिक ग्रंथ थे, ठीक है, वेद पुराण थे, उनके आधार पर हम उसके बारे में पता चलता है। तो मौर्य साम्राज्य के अंदर में प्रशासनिक व्यवस्था की बात करोगे तो अलग अलग पदाधिकारियों की नियुक्ति की जाती थी। सेना के देखभाल के लिए अलग पदाधिकारी, सेना के अलग अलग अंग होते थे, तो हर अंग के लिए एक अलग व्यक्ति की नियुक्ति की जाती थी। मार्केट के लिए अलग, मार्केट के कहने का मतलब क्या कि जो कर पे नियंत्रण रखे, कर क्या लेना है, किस तरह से लेना है, टैक्स के अंदर में क्या चल रहा है, मार्केट की देखभाल करे, उसके लिए अलग, मतलब ये पदाधिकारी का सिस्टम चलता आ रहा था, जिसमें सबसे श्रेष्ठ राजा को माना जाता था, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य सबसे श्रेष्ठ के तौर पे देखे गए राजा के तौर पे, ठीक है। तो ये पूरी व्यवस्था किस प्रकार की थी वहां पे, सेम गुप्त काल के अंदर में भी क्या थी वो आप बताना है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे 18वां चैप्टर आ जाता है हमारा विधि एवं न्यायिक पद्धति के बारे में कि किस प्रकार का विधि और न्यायिक पद्धति रहा। तो यहाँ पे नॉर्मली बात किया जाता है कि प्राचीन भारत में प्रचलित न्यायिक व्यवस्था को लेकर कि किस प्रकार से न्यायिक व्यवस्था थी। अब देखो आज के समय में न्यायिक व्यवस्था क्या है, तो हमें इंडियन पेनल कोड के अकॉर्डिंग हम फैसला सुनाते हैं कि भारतीय आचार संहिता के अनुसार आपको ये सजा दी जाती है, या हम संविधान के अकॉर्डिंग ये सजा देते हैं, नॉर्मली ये चलता है ना। पर आज से अगर आप पीछे जाते हो मध्यकालीन भारत के अंदर में, मिडाइवल टाइम पीरियड के अंदर में, तो वहां पे हमें देखने के लिए क्या मिलता है कि मनुस्मृति, ब्राह्मणवाद के कई सारे ग्रंथ, ठीक है, कई सारे वेद, यजुर्वेद, यजुर्वेद, ठीक है, यज्ञ बल्लभ, ऐसे करके बहुत सारे ग्रंथ हैं, ठीक है, उपनिषद, मतलब 18 से ज़्यादा उपनिषद हैं। तो इन सब जो भी ग्रंथ रहे, जो भी साहित्यिक आधार रहे, इनके आधार पर ही जो न्यायिक फैसले होते थे वो लिए जाते थे। कई तरह के दंडों का उसमें जिक्र किया गया था कि इस इस चीज़ के लिए दंड दिया जा सकता है, ठीक है। आपने एक मूवी देखी अपचरित, ऐसे करके अपचरित अपरिचित करके मूवी है जिसके अंदर में वो बंदा 3-4 अलग अलग जो रूप में लेता है, ठीक है, अपरिचित करके ऐसा कोई मूवी का नाम है, मुझे याद नहीं है, मैंने थोड़ा बहुत देखा है, ठीक है। तो उसके अंदर में भी क्या है कि वो जो सज़ा देता है लोगों को वो धार्मिक ग्रंथों के आधार पर देता है कि मनुस्मृति के अंदर में ये लिखा गया था, इसके अंदर में यज्ञ कांड के अंदर में ये लिखा गया था, यमराज कांड के अंदर में, तो मतलब अलग अलग चीज़ों के आधार पर जो सजाएं दी जाती हैं वो। तो न्यायिक पद्धति किस प्रकार की थी वो आपको बताना है, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, समझ में आता है। यूनिट 5 हमारा खत्म होता है। यूनिट 6 के बारे में बात करूँ तो नाम सेम है, प्रशासनिक एवं संस्थागत संरचनाएं। यहाँ पे सबसे पहले हमारा चैप्टर आता है दिल्ली सल्तनत का। दिल्ली सल्तनत के अंदर में प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, किस तरह से दिल्ली सल्तनत को बनाया गया, ठीक है, वहाँ पे केंद्रीय प्रशासन का महत्व क्या था, किस तरह से रेगुलेट किया जाता था दिल्ली से पूरे भारत को, वो दिल्ली सल्तनत को आपको बताना है, वहाँ की प्रशासनिक व्यवस्था को यहाँ पे जिक्र करना है, ठीक है। अगला चैप्टर यहाँ पे आता है विजयनगर, बहमनी और दूसरे राज्यों के बारे में। अब विजयनगर का जो कभी भी क्वेश्चन अगर आता है, पीछे भी एक बार विजयनगर का क्वेश्चन आया था, तो विजयनगर सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक होता है, तो हमेशा उसको थोड़ा स्पेशल दर्जा देकर आप सबसे पहले कीजिए विजयनगर का। तो विजयनगर की व्यवस्था क्या थी वो बताना है। तो यहाँ पे सबसे पहले इस वाले टॉपिक के अंदर में विजयनगर की नगर व्यवस्था के साथ साथ में, प्रशासनिक व्यवस्था के साथ साथ में यहाँ पे नायक जो होते थे उनको रिलेटेड क्वेश्चन बन जाता है। नायक क्या होते थे? तो नायक क्या होता था, एक तरह का पद होता था जो अलग अलग सेना के लोगों को दिया जाता था। अगर मान लो कोई सेनापति है तो उसको सेनापति का पद दे दिया गया, ठीक है। मान लो कोई डॉक्टर है तो चिकित्सक नायक मतलब पद होता है, तो अलग अलग लोगों को पदों की नियुक्ति की जाती थी, ठीक है। तो ये नायक व्यवस्था किस प्रकार से रहा, ठीक है, विजयनगर के अंदर में, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। साथ साथ में यहाँ पे बन जाता है कि बहमनी जो प्रशासनिक बहमनी जो शासन बना, ठीक है, तो बहमनी का प्रशासनिक ढांचा किस प्रकार का था, किस प्रकार से उसको प्रशासन को चलाया जाता था बहमनी के अंदर में, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे रहता है, ठीक है, समझ में आता है। 21वें चैप्टर की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, मुगल काल के बारे में, मुगल साम्राज्य के बारे में कि मुगल साम्राज्य है क्या। तो मुगल साम्राज्य के अंदर में पीछे भी क्वेश्चन आया था कि मुगल साम्राज्य की व्यवस्था क्या है, किस तरह से है, पर यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है मनसबदारी प्रथा से बनता है कि मनसबदारी है क्या। चलिए दोस्तों एक क्वेश्चन देता हूँ, वो क्वेश्चन ऑफ the video मान के चलिए। चलिए, मनसबदारी क्या है, अगर आपको पता है कमेंट करके बताइए, नहीं पता है गूगल कीजिए, आपको भी पता चल जाएगा, क्या पता एग्जाम में पूछ लिया जाए, ठीक है। मुझे कमेंट करके बताइए मनसबदारी होता क्या है शॉर्ट में, ठीक है, फटाफट। आगे मैं बात करूँ तो यहाँ पे मुगल साम्राज्य के अंदर में आता है मनसबदारी व्यवस्था को लेकर कि मुगलों द्वारा जो स्टार्ट किया गया मनसबदारी व्यवस्था था वो किस प्रकार से चलता था, किस प्रकार से उसे रेगुलेट किया जाता था, वो हो गया। साथ साथ में यहाँ पे आ जाता था प्रशासनिक व्यवस्था, मुगलों की प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की थी। तो यहाँ पे मुगलों की जब प्रशासनिक व्यवस्था की हम बात करते हैं तो वहाँ पे आ जाता है राजपूत नीति, धार्मिक नीति, ठीक है, जो वो मतलब अलग अलग तरह की जो अकबर की नीतियाँ थी या फिर मुगलों की नीतियाँ थी, ठीक है, धार्मिक नीति किस प्रकार की थी, राजपूतों की नीति किस प्रकार की थी, ठीक है, साम्राज्य की नीति किस प्रकार की थी, ठीक है। तो इस तरह की जो नीतियाँ जो बनाई गई थी ना, अलग अलग तरह के प्रशासनिक गतिविधियों के अंदर में जो शामिल किया गया था, उसको यहाँ पे हम बता सकते हैं, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे लास्ट इस यूनिट का क्वेश्चन चैप्टर बनता है, चैप्टर नंबर 22, 18वीं शताब्दी के अंदर में उत्तराधिकारी राज्य। अब देखो उत्तराधिकारी राज्य का मतलब क्या कि मान लो एक राज्य का गठन हुआ, ठीक है, वो काफ़ी समय तक चला, उसके बाद वो राज्य पतन के कगार पर आ गया। अब वो राज्य क्या हुआ, पतन हो गया, उसका खत्म होने वाला है, पतन हो गया। तो पतन होने के बाद उसके बाद वो राज्य का क्या होगा, कौन अगला शासक बनेगा, ठीक है, उसके आधार पर जब हम बात करते हैं ना, तब हम उसे उत्तराधिकारी कहते हैं कि मतलब इसके बाद कौन। तो जैसे अब देखो 18वीं शताब्दी की बात करें तो ऐसा टाइम पीरियड था 18वीं शताब्दी जहाँ पे मुगल शासक कमजोर हो चुके थे। अब वो धीरे धीरे जितने भी उनके अंडर में देश थे ना या जितने भी जगह थे ना, वो धीरे धीरे वहाँ के जो लोग थे स्वतंत्र अपने आप को घोषित कर रहे थे, ठीक है। तो वहाँ पे उत्तराधिकारी की होड़ शुरू हो गई थी कि मैं यहाँ पे इसके बाद मैं बनूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ें थी। तो ये दोनों यूनिट मैंने आपको समझाया, यूनिट 5th, unit 6। और ये जो वीडियो है मैं इसकी वीडियो कल ही डाल चुका था, कल रात में ही इसी टाइम पे, पर उस वीडियो के अंदर में वॉइस की प्रॉब्लम थी दोस्तों, जिसके कारण से मुझे वीडियो वापस से हटानी पड़ी यूट्यूब पे से, दोबारा मैं बना के आपके लिए डाल रहा हूँ। तो मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। और भी स्टूडेंट्स की एग्ज़ाम है, बट आपका एग्ज़ाम कल है, इसके कारण से मैं उनको अभी छोड़कर आपके लिए कर रहा हूँ। अगर आप इस पर सही रिस्पॉन्स देते हो तो मैं आगे की और भी आपके लिए अच्छे से वीडियो डाल पाऊँगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं होप करता हूँ कि आप इस वीडियो को शेयर करोगे, अपने दोस्तों के साथ साझा करोगे, लाइक करोगे, जो भी करना है आप कर सकते हो इवन दो। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. अगर आपके लिए कोई टॉपिक है जो छूट रहा है, जो मैं नहीं कवर करवाया हूँ इसके अंदर में, तो आप बता सकते हो कमेंट करके, ठीक है। और उसके बाद मैं ट्राई करूँगा कि आपके टॉपिक को मैं स्पेशली कवर करवाऊँ। तो friends thank you so much, bye bye, take care, all the best.